चंद्रयान दो के बाद अब बारी है Chandrayaan-3 की, भारत का तीसरा चंद्र मिशन। क्या ये भारत को अंतरिक्ष का बेताज बादशाह बना पाएगा? जानिए इस वीडियो से क्या है मिशन chandrayan 3। उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, ISRO ने बुधवार 5 जुलाई को Chandrayaan-3 अंतरिक्ष यान को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र में लॉन्च वाहन के साथ सफलतापूर्वक इंटीग्रेट किया। ये तीन चरण का प्रक्षेपण यान है, जिसमें पहला दो ठोस बूस्टर कोर, दूसरा तरल ईंधन आधारित चरण और तीसरा क्रायोजेनिक ऊपरी चरण शामिल है। इसमें एक स्वदेशी लैंडर मॉड्यूल, प्रोपल्शन मॉड्यूल और एक रोवर भी शामिल है, जिसका मकसद अन्य मिशनों के लिए जरूरी नई तकनीक विकसित करना और प्रदर्शित करना है। प्रक्षेपण यान 8 टन तक का पेलोड पृथ्वी की निचली कक्षा में ले जा सकता है, जो जमीन से लगभग 200 किलोमीटर ऊपर है। इस यान ने 2014 में अंतरिक्ष में अपनी पहली शुरुआत की और फिर 2019 में इसने चंद्रयान 2 को भी अंतरिक्ष में स्थापित किया। इसी साल मार्च में इसने 36 और सैटेलाइटों को पृथ्वी की निचली कक्षा में स्थापित करके एक नया कीर्तिमान बनाया था। ये दूसरी बार था जब इससे व्यावसायिक यानी कमर्शियल लॉन्च किया गया और पहली बार अक्टूबर 2022 में इसने वन वेब india mission को सफलतापूर्वक पूरा किया था। लैंडर चंद्रमा में तय जगह पर सॉफ्ट लैंडिंग और रोवर को तैनात करने में सक्षम है। ये अपनी गतिविधि के दौरान चंद्रमा की सतह का रासायनिक विश्लेषण करेगा, क्योंकि चंद्रमा की सतह पर प्रयोग करने के लिए लैंडर और रोवर के पास वैज्ञानिक उपकरण होंगे। Chandrayaan-3 को 14 जुलाई को लॉन्च किया जाएगा। अमेरिका, रूस और चीन के बाद भारत चौथा ऐसा देश हो जाएगा जिसने अपने यान को चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग कराने में सफलता पाई है।